लीजिये न, प्लास्टिक फ्लेवर्ड पानी है, पीजिये, क्या, प्लास्टिक नहीं पीते, क्यों मजाग करते हैं, हम दिन राज प्लास्टिक ही तो पीते हैं आपको ये जानकर हैरानी होगी, कि आपका प्लास्टिक वाटर टैंक हर दिन पानी में हामफुल केमिकल्स लीज करता है, जिससे कैंसर जैसी गंभीर बिमारियां पैदा होती हैं और इतना ही नहीं, आपके प्लास्टिक वाटर टैंक के निचले हिस्से में थीरे थीरे सॉल्ट्स और गंधी जमा होती हैं, चीने साफ करना मुश्किल ही नहीं, almost impossible है और यही कारण है कि एड्वास्ट और प्रोग्रेसिव कंट्रीज में वाटर टैंक्स प्लास्टिक से नहीं, बल्कि स्टेनलेस्टील से बनाएगा जरा सोचिए, अगर आप खाना स्टेनलेस्टील के बरतन में खाते हैं, अगर डॉक्टर्स आपका ऑपरेशन स्टेनलेस्टील से बने इंस्ट्रूमेंट से करते हैं, तो यह मटीरियल आपके पानी के लिए कितना से नहीं, नॉर्मली प्लास्टिक वाटर टैंक्स का बेस स हम झोटा ये लिकिन स्टेनलेस्टील वाटर टैंक एक स्टैंट पर माउन्टेश में इनके निछले हिस्से में एक ड्रेइन होता हैं, जिसे कभी भी खोल कर आप टैंक की सफाई आस्थानी से अगरेशनि, और तो और, फ्लास्टीक और सीमेंट टैंक की तुलना में स्टेन से चार डिग्री सेल्सियस इंसुलेटेड रहते हैं और यही नहीं गरम होने पर भी ये पानी में इस्सी तरह के केमिकल को लीच नहीं होने देगे लोग समझते हैं कि स्टेनलेस टील की टंकी जेब पर भारी पड़ती हैं गलत समझते हैं प्लास्टिक वॉटर टैंक और उसके साथ आने वाला सीमेंट बेश इसकी कॉस्ट अगर स्टेनलेस टील टैंक और उसके स्टैंक से कमपेर की जाए तो स्टेनले स्टील टैंक 5-6,000 रुपे महंगा तो है लेकिन बदले में ये आपके टंकी की लाइफ तबल कर देता है तो समझदारी एसी में है कि आप आज ही इस एको फ्रेंडली माटीरियल से अपना वाटर टैंक बनवाए ख्यान रहें, चंद पैसे बचाने के चक्कर में अपनी और अपने फैमली की हेल्थ से कॉंप्रमाइज ना हो